Morning students, I am Gunjan Joshi from Navjyoti Global School Pahadpani. तो आज हम अपनी क्लास फाइव का चैप्टर टेन एक दिन की बादशाहत पढ़ना जा पढ़ने जा रहे हैं और इसके जो लेखक है वो है जिलानी बानो, ठीक है। तो चलिए अब हम पढ़ते हैं। एक दिन की बादशाहत। आरिफ सलीम, चलो फ़ौरन सो जाओ, अम्मी की आवाज़ ऐन उस वक्त आती थी जब वे दोस्तों के साथ बैठे कव्वाली गा रहे होते। तो आरिफ और सलीम जो हैं दो भाई हैं, तो उनकी अम्मी उन्हें उसी समय आवाज़ लगाती जब वो दोनों दोस्तों के साथ बैठ के कव्वाली गा रहे होते। तो या फिर सुबह बड़े मज़े से आइसक्रीम खाने के सपने देख रहे होते कि आपा झिझोड़ कर जगा देती, जल्दी उठो स्कूल का वक्त हो गया। दोनों की मुसीबत में जान थी, हर वक्त पाबंदी, हर वक्त तकरार। अपनी मर्ज़ी से वो चू भी ना कर सकते थे। कभी आरिफ को गाने का मूड आता तो भाईजान डांटते, चुप होता है या नहीं, हर वक्त मेढक की तरह टर्राए जाते हैं। बाहर जाओ तो अम्मी पूछती बाहर क्यों गए, अंदर रहते तो दादी आ, क्या बोलती, अंदर रहते तो दादी चिल्लाती, हाय मेरा दिमाग फटा जा रहा है शोर के मारे, अरे रजिया ज़रा इन बच्चों को बाहर हाँक दे, जैसे बच्चे ना हुए हम मुर्गी के चूजे हो गए। दोनों घंटों बैठकर इन पाबंदियों से बच निकलने की तरकीबें सोचा करते। उन दोनों से तो सारे घर की दुश्मनी हो गई थी, ठीक है। तो मतलब वो काफ़ी परेशान हो गए थे पाबंदियों में। उनकी अंदर रहते तो उनकी दादी बोलती कि ये हल्ला कर रहे हैं और मम्मी उनकी बाहर नहीं रहने देती थी उन्हें, ठीक है। लिहाजा दोनों ने मिलकर एक योजना बनाई और अब्बा की खिदमत में एक दरख्वास्त पेश की कि एक दिन उन्हें बड़े बड़ों के सारे अधिकार दे दिए जाएं और सब बड़े छोटे बन जाए। ठीक है, तो दोनों ने मिलकर एक योजना बनाई और अब्बा के खिदमत में अब अपने मतलब अपना अपने अब्बा से क्या बोला कि उनसे ये दरख्वास्त मतलब प्रार्थना की कि एक दिन उन्हें बड़ों के सारे अधिकार दिए जाएं और सबको छोटा बना दिया जाए, कोई ज़रूरत नहीं है उधम मचाने की। तो उनके अम्मी ने अपनी आदत के अनुसार उनको डांट लगाई कि ऐसे कोई ज़रूरत नहीं उधम मचाने की। लेकिन अब्बा ने पता नहीं किस मूड में थे कि सिर्फ मान गए, बल्कि इकरार भी कर बैठे कि कल दोनों हर किस्म के अधिकार मिल जाएंगे। तो कहते वो उनके अब्बा क्या हो गए, मान गए और कहते तुम्हें कल हर हर तरह के अधिकार मिलेंगे। अभी सुबह होने में कई घंटे थे कि आरिफ ने अम्मी को झिझोड़ डाला। आरिफ ने अपनी अम्मी को बोला, अम्मी जल्दी उठिए, नाश्ता तैयार कीजिए। अम्मी ने चाहा एक छप झापट रसीद दे, मगर याद आया कि आज तो उन्हें सारे अधिकार छीन छीने जा चुके हैं। तो ठीक है, तो उनने फिर दादी ने सुबह की नमाज़ पढ़ने के बाद दवाएं खाना, बादाम का हरीरा पीना शुरू किया। तो आरिफ ने उन्हें रोका, कहा तौबा है दादी, कितना हरी हरीरा पिएगी आप, पेट फट जाएगा। और दादी ने हाथ उठाया मारने के लिए उन पर, ठीक है। लेकिन नाश्ता मेज़ पर आया तो आरिफ ने खानसामा से कहा, खानसामा रसोइये से कहा, अंडे और मक्खन वगैरह हमारे सामने रखो, दलिया और दूध बिस्कुट इन सबको दे दो, ठीक है। तो आपा ने कह कहर भरी नज़रों से उन्हें घूरा, आपा उनकी माँ ने, मगर बेबस थी क्योंकि रोज़ की तरह आज वह तरमाल अपने लिए नहीं रख सकती क्योंकि आज उनके उन, उनको वो हक नहीं थे।
सब खाने बैठे तो सलीम ने अम्मी को टोका, अम्मी ज़रा अपने दांत देखिए, पान खाने से कितने गंदे हो रहे हैं। मैं तो दांत मान चुकी हूँ, अम्मी ने बोला। नहीं चलिए उठिए, अम्मी निवाल तोड़ चुकी थी, मगर सलीम ने ज़बरदस्ती उनको उठाकर उन्हें ब्रश करने के लिए बोला, मतलब दांत साफ करने के लिए। अम्मी को गुसलखाने में जाते देखकर सब हंस पड़े, जैसे आ, क्या हो, जैसे रोज़ सलीम को ज़बरदस्ती भगा के हंसते थे हंसते थे, ठीक है। अब फिर वह अब्बा की तरफ मुड़ा और ज़रा अब्बा की गत देखिए, बाल बड़े हुए हैं, सेव भी नहीं की, कल कपड़े पहने थे और आज इतने मैल कर डाले हैं, आखिर अब्बा के लिए कितने कपड़े बनाए जाएंगे। ये सुनकर अब्बा का हंसते हंसते बुरा हाल हो गया। आज ये दोनों कैसी सही नकल उतार रहे थे सबकी, मगर फिर अपने कपड़े देखकर वह सचमुच शर्मिंदा भी हुए, शर्मिंदा उन्हें शर्म भी आई। थोड़ी देर बाद जब अब्बा ने अपने दोस्तों के बीच बैठी अपनी नई गज़ल लहक लहक कर सुना रहे थे तो आरिफ फिर चिल्लाने लगा, बस कीजिए अब्बा, फ़ौरन ऑफिस जाइए, फ़ौरन ऑफिस जाइए, दस बज गए हैं। तो फिर चुप, अब्बा डांटते डांटते रुक गए और बेबसी से गज़ल की अधूरी पंक्ति दांतों में दबाए हुए पाँव पटकते हुए गुस्से से मतलब आरिफ के साथ चले गए। रेजिया ज़रा मुझे पाँच रुपये तो देना, अब्बा दफ्तर जाने को तैयार होकर बोले। पाँच रुपये का क्या होगा, कौन बोलते, कार में पेट्रोल तो है। आरिफ ने तुनक कर अब्बा, तुनक कर मतलब चिढ़ कर, ठीक है, वो बहुत जल्दी जल्दी से गुस्सा आ गया था उसे, तो वो बोल रहा है जान की नकल उतारी, जैसे अब्बा ने कहा, कहते हैं कि इकन्नी का क्या करोगे, जेब खर्च तो ले चुके। थोड़ी देर बाद खानसामा, खानसामा रसोईया, ठीक है, आ गया। बेगम साहब आज क्या पकेगा? आलू गोश्त कबाब मिर्चों का सालन। अम्मी ने अपनी आदत के अनुसार कहना शुरू किया, नहीं आज ये चीज़ें नहीं पकेंगी। सलीम ने किताब रखकर अम्मी की नकल उतारी, आज गुलाब जामुन, गाजर का हलवा, मीठे चावल पकाओ। लेकिन मिठाइयों से रोटी कैसे खाई जाएगी? अम्मी किस तरह सब्र ना कर सकी। जैसे हम रोज़ सिर्फ मिर्चों के सालन से खाते हैं, दोनों ने एक साथ कहा। दूसरी तरफ दादी किसी से तू तू मैं मैं किए जा रही थी। ओफो दादी तो शोर के मारे दिमाग पिघलाए दे रही है। आरिफ ने दादी की तरह दोनों मतलब वो सब उनके अपने बड़ों की नकल कर रहे थे, ठीक है। तो क्या हुआ, इतना सुनते ही दादी चीखना चिल्लाना शुरू कर दी कि आज ये लड़के मेरे पीछे पंजे झाड़ के पंजे झाड़ के पड़ गए हैं, मतलब मेरे पीछे ही पड़ गए हैं। मगर अब्बा के समझाने पर खून का घूंट पीकर वो रह गई। खून का घूंट पीकर मतलब उन्होंने सोचा चलो अब चुप रहने में ही भलाई हो, तो चुपचाप होगी। कॉलेज का वक्त हो गया तो भाईजान अपनी सफ़ेद कमीज़ को आरिफ सलीम से बचाते दलान में आए। अम्मी शाम को मैं देर से आऊँगा, दोस्तों के साथ फिल्म देखने जाना है। तो कॉलेज का जैसे वक्त हुआ तो भाईजान अपनी सफ़ेद कमीज़ को आरिफ सलीम से, से बचाते क्या हुए, दलान में लाए। तो अम्मी उससे बोला कि अम्मी शाम को देर से आऊँगा, दोस्तों के साथ फिल्म देखने जाना है, ठीक है, उनके भाईजान बोलते हैं। तो खबरदार, आरिफ ने आँखें निकाल कर उन्हें धमकाया। कोई ज़रूरत नहीं फ़िल्म देखने की, इम्तिहान करीब है और वक्त सैर सपाटों में गुम रहे गुम रहे और तुम कहते हो हर वक्त सैर सपाटों मतलब हर समय तुम मस्ती करते रहते हो, तुम्हारे तो अब एग्ज़ाम्स आने वाले हैं, इम्तिहान है, पेपर हैं। पहले तो भाईजान एक करारा हाथ मारने लपके, फिर कुछ सोचकर मुस्कुरा पड़े, लेकिन हुजूर आली दोस्तों के साथ खासकर फ़िल्म देखने की बात पक्की कर चुके हैं, इसलिए इजाज़त देने की मेहरबानी की जाए। उन्होंने हाथ जोड़ के उनसे, उनके भाईजान ने उनसे हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन किया, ठीक है। तो बना करे बस मैंने एक बार कह दिया, उसने लापरवाही से कहा, सोफे पर दराज होकर अखबार देखने लगा। उसी वक्त आपा भी अपने कमरे से निकली और एक भारी साड़ी में लपकती लटकती बड़े ठाठ से कॉलेज जा रही थी। आप सलीम ने बड़े गौर से आपा का मुआयना किया, मतलब उनको देखा, इतना भारी साड़ी क्यों पहनी आपने, तो शाम तक गारत हो आएगी, शाम तक तो आप क्या होगी, इस साड़ी को, इस साड़ी में आप परेशान हो जाएँगी, इस साड़ी को बदल कर जाइए, वह सफ़ेद वायल की साड़ी पहनना। अच्छा अच्छा, बहुत दे चुके हुक्म, आप चिढ़ी गई, ठीक है। तो हमारे कॉलेज में फ़ंक्शन है, उन्होंने साड़ी की सिकनें दुरुस्त की, ठीक है, मतलब सिकन मतलब जो शिकन पड़ जाती है उसकी प्लेट्स अच्छे से बनाई। हुआ अरे मैं क्या कह रहा हूँ, सुना नहीं, अपनी इतनी अच्छी नकल देखकर आप आपा शर्मिंदा हो गए। बिल्कुल इसी तरह वह आरिफ और सलीम से उनकी मनपसंद कमीज उतरवा कर निहायत, निहायत क्या हो गया, अत्यंत बेकार कपड़े पहनने का हुक्म लगाया करती थी। दूसरी सुबह सलीम की आँख खुली तो आपा नाश्ते की मेज लाए उन दोनों के उठने का इंतज़ार कर रही थी। अम्मी खानसामा को हुक्म दे रही थी कि हर खाने के साथ एक मीठी चीज़ ज़रूर पकाए। अंदर आरिफ के गाने के साथ भाईजान मेज का तबला बजा रहे थे और अम्मा सलीम से कह रही थी, स्कूल जाते वक्त एक चवन्नी जेब में डाल लिया करो, क्या हर्ज है। तो ये थी उनकी कहानी, ठीक है। एक दिन की हुकूमत इसलिए देखा कि एक दिन उनको उनके बड़ों की जगह दी गई, इससे उनको भी एहसास हुआ कि वो कुछ ज़्यादा ही सख्त हो रहे थे अपने बच्चों के साथ, ठीक है। चलिए अब हम प्रश्न अभ्यास में आते हैं, कहानी की बात है। अब्बा ने क्या सोचकर आरिफ की बात मानी थी? क्या सोचकर अब अब्बा ने आरिफ की बात मांगी मानी थी, हमें ये लिखना है। तो क्या हुआ था, क्या हुआ था, उन्होंने सोचा कि बच्चों की बात कभी-कभी मान लेनी चाहिए। उन्हें जिज्ञासा भी थी कि देखे बच्चे कैसा करते हैं बड़े होकर, ठीक है, बड़े उनकी कैसी भूमिका निभाते हैं। वह एक दिन बहुत अनोखा था जब बच्चों के बड़ों के अधिकार मिल गए थे। वह दिन जाने के बाद इन्होंने क्या सोचा होगा, आरिफ ने, अम्मा ने और दादी ने क्या सोचा होगा? आरिफ ने सोचा होगा कितना अच्छा होता अगर हम रोज़ ऐसे ही दिन मिलते, फिर मज़े मज़ा करते। अम्मी ने सोचा होगा कि बच्चों की मर्जी भी सुननी चाहिए, और दादी ने सोचा होगा कि अच्छा होगा वह एक दिन बीत गया, नहीं तो बच्चे नाक में दम कर देते। तुम्हारी बात अब इसमें क्या है, अगर तुम्हें घर में एक दिन के लिए सारे अधिकार दे दिए जाए तो तुम क्या क्या करोगे? देखिए ये आपको अपने हिसाब से करना है कि आप क्या क्या करोगे। आप दिन भर टीवी देखोगे कि दिन भर पढ़ाई करोगे, दूध और फल बिल्कुल नहीं लोगे, या फिर दिन भर मीठा वो क्या करोगे, चॉकलेट्स बिस्किट्स खाओगे, ठीक है। कहानी में ऐसे नहीं कई काम बताएँ जो बड़े लोग आरिफ और सलीम से करने के लिए कहते थे। तुम्हारे विचार से उनमें से कौन कौन से काम उन्हें बिना शिकायत के कर लेने चाहिए थे और कौन कौन से कामों के? देखिए कहानी में ऐसे कई बार बताए जो बड़े लोग आरिफ और सलीम से, हमारे विचार से उनमें उनमें से काम उन्हें बिना शिकायत के किए कर लेने चाहिए थे कुछ कुछ, और कौन कौन से काम नहीं करने चाहिए थे। देखिए रात को जल्दी सोना उन्हें करना चाहिए था, सुबह जल्दी उठने का काम।
वो उन्हें बिना शिकायत के करने चाहिए थे। कम जेब खर्च में संतुष्ट रहने का काम, दोस्तों के साथ गप्पे नहीं मारने का काम। और जो नहीं करने चाहिए थे वो थे कि बेकार कपड़े पहनने से और मिर्च की सलान खाने से, ठीक है। तरकीब, अब दोनों घंटों बैठकर इन पाबंदियों से बचने के लिए तरकीबें, तुम्हारे विचार से कौन कौन सी तरकीबें सोचे होंगे? कौन सी तरकीब उन्हें अच्छी पूरी हो गई थी? क्या तुम उन दोनों को इस तरकीब से तरकीब से भी अच्छी तरह तरकीब सुझा सकते हो? देखिए अब क्या है, अधिकारों की बात थी तो आज तो उनके सारे अधिकार छीने जा चुके थे। अम्मी के अधिकार किसने छीने थे? देखिए घर के बड़े लोगों को कैसे समझाया जाए जिससे कि वे, उन्होंने क्या सोचा था, मैंने ये प्रश्न पढ़ दिया, सॉरी। तो उन्होंने क्या बोला, घर के बड़े लोगों को कैसा समझाया जाए जिससे कि वो उतनी अधिक पाबंदियाँ ना लगाए। उन दोनों ने जो तरकीब अपनाई वह सबसे अच्छी है। इस तरकीब ने बड़ों को इस बात का एहसास करा दिया कि हर समय बच्चों को निर्देश देते रहना अच्छी बात नहीं रहती, ठीक है। अधिकारों की बात, अब आज तो उनके सारे अधिकार छीने जा चुके हैं। अम्मी के अधिकार किसने छीने थे? क्या उन्हें अम्मी के अधिकार छीनने चाहिए थे? उन्हें अम्मी को कौन कौन से अधिकार छीने? उन्होंने आरिफ और सलीम ने अम्मी के अधिकार छीने। कायदे से तो उन्हें अपनी अम्मी के अधिकार नहीं छीने थे, लेकिन उन्होंने ऐसा इसलिए किया ताकि वे इस बात से काफ़ी परेशान हो चुके थे क्योंकि उनको हमेशा टोकते रहते थे उनके घर वाले। उन्होंने अम्मी के निम्न अधिकार छीने। कौन कौन से? डांटने का अधिकार, ठीक है, और कौन सा? उन्हें हर वक्त टोकने का अधिकार। बादशाहत, बादशाहत क्या होती है? चर्चा करो। बादशाहत क्या होती है? बादशाहत सब बादशाह से बना है। इसका अर्थ होता है बादशाह द्वारा अपने राज्य में अपनी मर्जी के अनुसार कार्य करना। तुम्हारे विचार से इस कहानी का नाम एक दिन के बादशाह क्यों रखा है? तुम भी अपने मन से सोच कर कोई शीर्षक हो। एक शीर्ष, इसका ये शीर्षक इसलिए रखा है क्योंकि आरिफ और सलीम एक दिन के लिए अपनी मर्जी चला रहे थे, ठीक है। वे घर के सभी सदस्यों को आदेश दे रहे थे। हमारे अनुसार इसका हुकूमत भी हो सकता है, मर्जी के अनुसार हुकूमत। कहानी में उस दिन बच्चों को सारे बड़े वाले काम करने पड़े थे। ऐसे काम में कौन सा एक दिन असली बादशाह बन गया? ऐसा शीर्षक इसलिए रखा है क्योंकि आरिफ और सलीम एक दिन के दिन बादशाह की तरह अपनी मर्जी से घर का शासन चला, घर के सभी सदस्यों का आदेश देते हैं, उन्हें क्या करना है, क्या पहनना है, क्या खाना है आदि निर्देश देते हैं। इस कहानी का दूसरा शीर्षक हो सकता है बच्चों की हुकूमत ना, इसका, ठीक है। कहानी में उस दिन बच्चों को सारे बड़े काम करने थे, ऐसे में कौन सा असली बादशाह बन गया था? कौन बन गया था असली बादशाह? आरिफ एक दिन का असली बादशाह बन गया था, ठीक है। रोज की तरह आज वह हर तरमाल अपने लिए ना रख सकती थी। तो अब ये दूसरा प्रश्न है, तरमाल। रोज की तरह वह आज अपने लिए तरमाल नहीं रख सकती थी। कहानी में किन किन चीज़ों को तरमाल कहा गया? किन में आ, किन चीज़ों को तरमाल किया गया? अंडे और मक्खन को तरमाल कहा गया। कहाँ इन चीज़ों के अलावा और किन किन चीज़ों को तरमाल कहा जा सकता है? दाल, चावल, रोटी, पॉपकॉर्न, नहीं, हलवा, पूरी, मालपुए, इनको तरमाल कहा जा सकता है। कुछ ऐसी चीज़ों का नाम भी बताओ जो तुम्हें तरमाल नहीं लगेगी। दाल, चावल, रोटी, पॉपकॉर्न, मूंगफली, ये सब। इन चीज़ों को तुम क्या नाम देना चाहोगे? सुझाव स्वयं करो, ये आपको खुद करना है, ठीक है।
मनपसंद कपड़े, बिल्कुल इसी तरह तो वह आरिफ और सलीम के मनपसंद कपड़े निकलवा कर उन्हें निहायत बेकार कपड़े पहनाती थी। तुम्हें भी अपनी कोई ख़ास कपड़े सबसे अच्छा लगता होगा, उसे कपड़े के बारे में बताओ, वह तुमसे सबसे अच्छा क्यों लगता है, आपको बताना है। और फिर क्या कौन कौन सी चीज़ें तुम्हें बिल्कुल बेकार लगती है, पहनने की चीज़ें, खाने पीने के, करने के काम आपको खुद करना है, ठीक है। अब हल्का भारी, इतनी भारी साड़ी क्यों पहनी? यहाँ पर भारी साड़ी से क्या मतलब? साड़ी का वजन ज़्यादा था, साड़ी पर बड़े नमूने बड़े थे, साड़ी पर बेल बूटों की कढ़ाई थी। क्या था? भारी साड़ी बेल बूटे की कढ़ाई होने पर भारी लगने लगती तो ऐसी साड़ी महंगी भी होती है। तो यह भारी का अर्थ महंगी और अत्यधिक कढ़ाईदार होने से है। भारी साड़ी भारी भारी बारिश भारी काम। ऊपरी भारी विशेषण का चार अलग संज्ञाओं से इस्तेमाल। इन चारों में भारी का अर्थ एक सा नहीं है, इसमें क्या अंतर है? देखिए, भारी अटेजी वजनदार वाली हो गई, ठीक है। भारी साड़ी मतलब वो हो गई महंगी साड़ी, ठीक है। और क्या हो गया? भारी अटेजी मतलब वजनदार, भारी काम मतलब बहुत बड़ा काम, भारी बारिश मतलब बहुत ज़्यादा बारिश। भारी की तरह हल्का का भी अलग अलग अर्थों में इस्तेमाल करो। हल्का बदन जिस मतलब कमज़ोर, हल्की बात मतलब जो थोड़ी सॉफ्ट हो मतलब प्यार भी बात, हल्का काम मतलब जो हल्का फुल्का काम, हल्का खाना मतलब कम खाना, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे अपना हमारा पार्ट पूरा होता है। धन्यवाद।